Hello everyone, this is Sarina Bishnoi and welcome to my YouTube channel. Today we are going to start a most important trick that is how to learn F block elements. देखिए F block elements को लर्न करना और उनको समझना एक डिफिकल्ट टास्क होता है, लेकिन मैं आज आपको इतना इजी वे से इसे एक्सप्लेन करूंगी कि आप इसे हमेशा के लिए याद रखेंगे, कभी नहीं भूलेंगे। तो देखिए जो F block elements होता है, they are also known as inner transition elements. F block elements को हम क्या कहते हैं? इनर ट्रांजिशन एलिमेंट्स भी कहते हैं। अब देखिए F block elements के अंदर टू सीरीज होती है। फर्स्ट, फर्स्ट सीरीज को हम कहेंगे first inner transition series. ITS का मतलब है inner transition series, and the first transition series is known as lanthanoid, and second transition series inner transition series है ये। आईटीएस का मतलब क्या है? Inner transition series. Second inner transition series is actinoid. तो आपको क्या याद रखना है कि F block element are known as inner transition elements and F block element have two series. First inner transition series is known as lanthanoid, second inner transition series is known as actinoids. देखिए इसे लैंथेनॉइड्स क्यों कहा गया है फर्स्ट इनर ट्रांजिशन सीरीज को? Because it starts after lanthanum. ठीक है, किसके बाद स्टार्ट होती है? लैंथेनम के बाद स्टार्ट होती है, आफ्टर लैंथेनम। समझ आई बात? अब देखिए सेकेंड इनर ट्रांजिशन सीरीज को एक्टिनॉइड क्यों कहा गया है? Because it start after actinium. ठीक है, ये किसके बाद में स्टार्ट होती है? एक्टिनियम के बाद स्टार्ट होती है। अब देखिए जो ये फर्स्ट ट्रांजिशन सीरीज है ये किस पीरियड में होती है? ये होती है सिक्स पीरियड में। ध्यान से सुनना मेरी बात, किस पीरियड में होती है ये? सिक्स पीरियड में। और जो सेकंड इनर ट्रांजिशन सीरीज है जिसे हम एक्टिनॉइड्स कह रहे हैं, it is in seven seventh period in periodic table. Clear? ये होता है। अब देखिए जो फर्स्ट सीरीज फर्स्ट सीरीज होती है उसे हमने क्या कहा? Lanthanide. ठीक है, Lanthanide क्यों कहा? Because it starts after lanthanum and it belongs to the six period. ये किससे बिलोंग करती है? सिक्स पीरियड से बिलोंग करती है। तो जो फर्स्ट सीरीज होती है इसके अंदर एलिमेंट होते हैं कितने? फोर्टीन एलिमेंट, आपको याद रखना है। और इसी तरह से जो सेकंड ट्रांजिशन सीरीज होती है, sorry second inner transition series होती है जिसे हमने बोला actinoid series, it also have fourteen element. इसके पास कितना होता है? फोर्टीन एलिमेंट होता है। तो देखिए फोर्टीन एलिमेंट हो गए Lanthanide सीरीज में, फोर्टीन एलिमेंट्स हो गए Actinide सीरीज में। तो एफ ब्लॉक में टोटल कितने एलिमेंट हुए? तो आपके पास टोटल एलिमेंट हुए फोर्टीन प्लस फोर्टीन ट्वेंटी एट। तो मैं आपको कहूं कि जो एफ ब्लॉक होता है इसमें टोटल एलिमेंट कितने होते हैं? ट्वेंटी एट एलिमेंट्स होते हैं। समझ में आई बात? कितने होते हैं? Twenty eight elements. अब देखिए कि जो फर्स्ट सीरीज है जिसे मैंने लैंथेनॉइड्स बोला है, जो सिक्स पीरियड से बिलोंग करती है, इसे हम याद कैसे करेंगे? इसको याद करने का तरीका देखिए कि आप इस सीरीज को लर्न कैसे करते हैं। तो देखिए आप इसे कैसे लर्न करेंगे, आपको एक ट्रिक माइंड में रखनी है। वो क्या है देखिए, आप लिखेंगे सीने पर, ठीक है, ध्यान से सुनना, सीने पर नाम पीएम समाया। क्या बोला मैंने? सीने पर नाम पीएम समाया। आपको ट्रिक मैं राइट कर रही हूं साथ साथ। सीने पर नाम पीएम समाया, तो देखिए सीने पर नाम पीएम समाया, ठीक है, यूं गदगद, ठीक है, यूं गदगद तब दिल हुआ, ठीक है, क्या हुआ तब? दिल गदगद हुआ। तो देखो यूं गदगद तब दिल हुआ, अरे तुम भी लो। तो क्या कहेंगे हम यहां पर? अरे तुम भी लो, ठीक है। तो ये ट्रिक हो गई। क्या था ट्रिक, क्या है आपके पास देखना, सीने पर, सीने पर मतलब सीरियम, पर मतलब आपके पास क्या हो गया पीआर, जिसे हम बोलेंगे प्रेसोडियम, ठीक है। उसके बाद आपके पास होता है नियोडियम, ठीक है, पीएम का मतलब प्रोमिथियम, समाया मतलब क्या एसएम स्मेरियम, ठीक है, यू यू ई ई यू आपके पास होगा, ठीक है। उसके बाद आपके पास गदगद गैडोलिनियम, तब दिल हुआ, ठीक है, तो आप कहोगे क्या आपके पास ये हो गया टर्बियम, ठीक है, तो ये इस तरह से दिल हुआ, अरे तुम भी लो लुटेटियम, ठीक है। तो आप इसे इसे याद कर सकते हो। ये कहां से कहां तक देखना, ये नीचे मैंने इसके ऑरेंज में लिखे हुए हैं एटॉमिक नंबर 58, 59 और कहां तक खत्म हो रहा है 71 तक। तो आपको ध्यान रखना है कि जो फर्स्ट इनर ट्रांजिशन सीरीज होती है उसमें 14 एलिमेंट होते हैं जिसे हम लैंथेनॉइड्स कह रहे हैं। वो कहां से स्टार्ट होती है? वो सीरियम से स्टार्ट होती है। सीरियम का एटॉमिक नंबर कितना? 58, और वो कहां पर खत्म हो जाती है बच्चों? वो खत्म हो जाती है लुटेटियम पर, जिसका एटॉमिक नंबर है 71। तो फर्स्ट इनर ट्रांजिशन सीरीज 58 से लेकर के 71 तक होती है, ठीक है। तो ये आपके पास क्या हो गया लुटेटियम, ये क्या हो गया यटरबियम, ठीक है। आप ऐसे देख सकते हैं। तो ये फर्स्ट सीरीज आप ऐसे याद कर सकते हैं। एक बार रिपीट कर रही हूं, क्या? सीने पर नाम पीएम समाया, यूं गदगद तब दिल हुआ, अरे तुम भी लो। और आप ऐसे इसे क्या कर सकते हैं, याद कर सकते हैं। फर्स्ट ट्रांजिशन सीरीज को Lanthanide सीरीज कहेंगे क्योंकि ये Lanthanide के बाद स्टार्ट होती है, सिक्स पीरियड में होती है ये, और कहां से लेकर के 58 से लेकर के 71 तक। क्लियर। अब देखिए सेकंड सीरीज, सेकंड सीरीज में भी कितने एलिमेंट होते हैं? 14 एलिमेंट होते हैं। ये कहां से स्टार्ट होती है देखना, थोरियम। तो मैं यहां पर लिख रही हूं क्या कि ये थोरियम, थोरियम का एटॉमिक नंबर कितना है 90, थोरियम से स्टार्ट होती है और कहां पे खत्म हो रही है देखना, लोरेंसियम पर, एल आर। क्या होता है ये लोरेंसियम, कितना एटॉमिक नंबर है 103, तो ये होती है 90 से लेकर के 103 तक। ये भी आपको ध्यान रखना है, हर एग्जाम में आ जाता है ये कि जो सेकंड इनर ट्रांजिशन सीरीज है Actinide सीरीज, वो कहां से स्टार्ट होती है, कहां पर खत्म होती है, तो 90 से 103, ठीक है। तो ये आपके पास हुआ। इसे हम कैसे याद करेंगे, देखो इसे याद करने का तरीका क्या है, मैंने बोला ये Actinide के बाद आता है इसलिए इसे Actinide सीरीज कहते हैं। तो ऐसे थोड़े, देखिए ऐसे तो Actinide के लिए होगा, उसको हम छोड़ देते हैं, यहां पर लिखेंगे थोड़े, ऐसे थोड़े, पी ए का मतलब पहलवान, ठीक है, उनसे निपटे, यू का मतलब उनसे, एनपी का मतलब निपटे, ठीक है, यहाँ तक आपको ध्यान रखने है। ऐसे थोड़े पहलवान उनसे निपटे, थोड़े पहलवान उनसे निपटे, कह रहा है ऐसे ही थोड़ा ना पहलवान उनसे निपटे, फिर आपको कोमा, ये एक सीक्वेंस ध्यान रखनी है, ठीक है। पुराने आम कम बिकेंगे, ऑब्वियस सी बात है पुराने आम है तो कम बिकेंगे, तो क्या कहोगे, पुराने आम कम बिकेंगे। तो आप इसके लिए क्या ट्रिक बनाएँगे, क्या लिखेंगे, पुराने आम कम बिकेंगे, ठीक है। उसके बाद देखिए यहाँ तक एक हो गया, ये आपको टुकड़ों में याद करनी है। एक सीक्वेंस पहले आपने याद रखी, ऐसे थोड़े पहलवान यूँ निपटे, पुराने आम कम बिकेंगे। अब देखो कैफे में ऐसे फरमाओ मैडम नाश्ता लाओ, तो क्या कहा, सीएफ का मतलब क्या, कैफे, ठीक है, में ईएस का मतलब क्या, ऐसे, फरमाओ, एफएम का मतलब क्या, फरमाओ, क्या, मैडम नाश्ता लाओ, ठीक है। तो हम क्या कहेंगे, मैडम, ठीक है, फिर आप क्या लिखेंगे, नाश्ता लाओ, ठीक है। तो ये आपको ध्यान रखना है, तीन टुकड़ों में आपको याद करनी है। क्या, ऐसे थोड़े पहलवान उनसे निपटे, पुराने आम कम बिकेंगे, सेकंड। फिर क्या कहेंगे, कैफे में ऐसे फरमाओ, कैफे ऐसे फरमाओ मैडम नाश्ता लाओ, ठीक है, मैडम नाश्ता लाओ, तो ये हो जाएगा। तो आपके पास थोरियम हो जाएगा, फिर, फिर आपके पास क्या हो जाएगा, प्रेसोडाइमियम हो जाएगा, फिर यूरेनियम हो जाएगा, फिर नेपच्यूनियम हो जाएगा, फिर प्लूटोनियम हो जाएगा, ठीक है, फिर आपके पास अमरेसियम हो जाएगा, फिर आपके पास क्यूरियम हो जाएगा, ठीक है, इसी तरह से आपके पास कैलिफोर्नियम और ये सब हो जाएँगे लोरेंशियम तक, ठीक है। तो आप इस तरह से इसको याद कर सकते हैं। तो ये आपके पास क्या थी, ये एक छोटी सी ट्रिक थी कि आप f block elements को कैसे लर्न कर सकते हैं। तो आपको याद रखना है क्या, f block elements को इनर ट्रांजिशन सीरीज कहा जाता है। इसमें दो सीरीज होती है, first series, second transition series. First inner transition series is known as lanthanoid because it starts after lanthanum. Lanthanum. Second inner transition series is known as actinoid because it start after actinoid. It belongs to the sixth period, it belongs to the seventh period. The total element in F block is 28. First, um, first inner transition series lanthanoid series contain 14 element और actinoid series also contain 14 element. Lanthanoid series start from cerium and end up to the lutetium 58 to 71. It starts from the thorium 90 and end up to the lawrencium, that is the 103. और ये आपके पास ट्रिक थी, ठीक है, आप इसे लर्न कर सकते हैं। तो I hope ये मेरा छोटा सा एक आपको मेरा ये छोटा सा प्रयास, ठीक है, आपको समझ में आया हो और आपको f block elements को रिवाइज करने में हेल्प करे। अगर ये आपको हेल्प कर रहा है, आपको इजी विजी लगा है, तो आप मुझे कमेंट करें और नेक्स्ट वीडियो में मैं आपको इन f block elements की इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन कराऊँगी। अगर आपको अच्छा लगा है तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, मेरे वीडियो को लाइक कीजिए। Thanks for watching.